आज बहुत सारे बच्चे लेट उठते हैं और बहुत सारे माँ बाप कहीं ना कहीं उनसे परेशान रहते हैं कि बच्चा दस दस बजे तक उठता है और कहीं ना कहीं वह जो नेगेटिविटी है, जो डिप्रेशन है, वो लगातार उनमें बढ़ता जाता है क्योंकि रात को लेट सोते हैं और सवेरे थोड़ा लेट उठते हैं। तो कहीं ना कहीं जो दिनचर्या है, जो कहीं ना कहीं उनकी जो डेली रूटीन, जो लाइफ पूरी तरह से डिस्टर्ब हो चुकी है। आज बहुत सारे माँ बाप की, बहुत सारे बच्चों की यही कंप्लेन रहती है कि हम उठना तो चाहते हैं सुबह, लेकिन उठ नहीं पाते, हमारा दिन भर मन नहीं लगता, बार बार में नींद आती है, हम कुछ चीज़ करना चाहते हैं लेकिन उस चीज़ को कर ही नहीं पाते। तो सबसे बड़ी जो आपको मैं आज बताने वाला हूं, आप दो आदतें ऐसी बनाएं जिससे आपका जीवन बहुत अच्छा बन सकता है और आप वो जो चाहोगे वह प्राप्त कर सकते हैं। तो सबसे पहली आदत ये है कि थोड़ा सा अर्ली मॉर्निंग उठना प्रारंभ कर दें। जो भी बच्चे अगर सक्सेस पाना चाहते हैं, थोड़ी सी सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं उनको सुबह अर्ली मॉर्निंग उठना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि अगर जिस दिन आप अर्ली मॉर्निंग यानी सुबह मॉर्निंग जल्दी उठना प्रारंभ कर दोगे तो ऑटोमेटिक आप मानोगे कि आप सवेरे जब उठते हो तो बहुत सारी जो पॉजिटिव एनर्जी है वह आपके अंदर एंट्री करती है। इन्वायरमेंट इतना पावरफुल होता है, चारों तरफ बिल्कुल शांति होती है और सुबह की जो फ्रेश हवा है वह कहीं ना कहीं आपके ऊपर जब चेहरे के ऊपर पड़ती है तो कहीं ना कहीं जो आलस्य है, अलबेलापन है, वह ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है, नष्ट हो जाता है। और सुबह की जो खिली खिली जो धूप है वह सबसे पहले आपके चेहरे को बिल्कुल ही क्या कर देती है, फ्रेश कर देती है। इसलिए अर्ली मॉर्निंग उठना यानी सवेरे जल्दी उठना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अगर आप स्टूडेंट हो तो स्टूडेंट के लिए ज़रूरी है कि वह सबसे जल्दी उठे यानी मॉर्निंग जल्दी उठे, क्योंकि रात को अगर आप लेट सोओगे, अगर 11 बजे के बाद में आप सो जाते हो तो कहीं ना कहीं फिर आपको सुबह मॉर्निंग उठने में बहुत ज़्यादा तकलीफ महसूस हो सकती है। इसलिए कोशिश ये करें कि आपका जो टाइम टेबल हो वह शाम को 11 बजे के बाद नहीं सोएं, पहले ही आप सो जाएं, 11 बजे के पहले ही आप सो जाएं, तो आप देखेंगे कि आप सवेरे 6 बजे आराम से उठ पाएंगे। और जिस दिन आपने ये टाइम टेबल फॉलो कर लिया तो ऑटोमेटिक आपकी लाइफ बहुत ही अच्छी होने वाली है। क्योंकि जितने भी ये जितने भी आगे बढ़ने वाले, सक्सेस प्राप्त करने वाले होते हैं, वह जल्दी उठते हैं, सवेरे जल्दी उठते हैं। सवेरे जल्दी उठने के बहुत सारे फायदे हैं। एक तो आप हेल्दी रहोगे, दूसरा दिन भर आपका मन काम में लगेगा, तीसरा ऑटोमेटिक आपका जो खाना है वो प्रॉपर तरीके से पचेगा, शाम तक आपकी एनर्जी बनी रहेगी और कहीं ना कहीं जो आपका जो आलस है, अलबेलापन है, वो नष्ट हो जाएगा।
तो morning उठने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। उसके बाद में दूसरी टिप्स ये है कि कहीं ना कहीं आपको अपना एक टाइम टेबल फिक्स करना पड़ेगा, एक चार्ट फिक्स करना पड़ेगा। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपको हर तरह से अपना टाइम टेबल फिक्स करना पड़ेगा, क्योंकि एक स्टूडेंट के लिए बहुत सारी चीज़ें, ज़्यादातर उसके अंदर फिजिकल प्रेशर तो नहीं होता, लेकिन मेंटली प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। स्टूडेंट लाइफ में सबसे ज़्यादा प्रेशर ही मेंटली होता है, क्योंकि जब ज़्यादा आप दिमाग पर जोर डालते हो कि मुझे इस किताब को पढ़ना है, इस टॉपिक को मुझे याद करना है, बहुत सारे बच्चों की ये भी प्रॉब्लम रहती है, सर हम पढ़ते हैं बहुत कुछ है लेकिन याद कुछ नहीं होता। ऑटोमेटिकली जब हम कोई चीज़ पढ़ने लगते हैं तो हम किताब खोल के जब उस चीज़ को बैठते हैं तो पढ़ते हैं, लेकिन थोड़े टाइम बाद में इधर उधर के ख्यालात माइंड में आ जाते हैं और वापस उसी पेज को वापस स्टार्टिंग से पढ़ना लग जाते हैं। पेज को मैं पढ़ के ख़त्म हो गया, लेकिन माइंड में कुछ नेगेटिव चला और वापस उसी पेज को मैं स्टार्टिंग से पढ़ना स्टार्ट कर दिया मैंने। तो बहुत सारे बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम होती है। तो कहीं ना कहीं आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़े से इजी सब्जेक्ट जो है उनको पहले पढ़ो और उनको पहले पढ़ने के साथ साथ एक टाइम टेबल फॉलो करो कि मुझे इस टाइम पर ये सब्जेक्ट पढ़ना है, इस टाइम पर ये पढ़ना है और इस टाइम पर ये पढ़ना है। बहुत सारे बच्चों का ये भी क्वेश्चन रहता है कि सर हम रोज़ाना में हर रोज़ क्या एक ही सब्जेक्ट पढ़ें या अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग सब्जेक्ट पढ़ें। उस वह चीज़ आपके ऊपर पूरी तरह से डिपेंड करती है। हर बच्चे का दिमाग अपने लेवल का होता है, हर बच्चे की सोच अपनी तरह की होती है। तो आज मैं उन बच्चों से यही कहना चाहूँगा कि आप जब भी पढ़ें आपको जो अच्छा लगता है वो पढ़ें। अगर आपको आज मान के चलो कि आपको फिजिक्स पढ़ना अगर अभी पसंद नहीं है, आपको थोड़ा टफ लगता है फिजिक्स पढ़ना, तो आप पहले बायो पढ़ लें और फिजिक्स उस टाइम पढ़ें जिन जिस टाइम आपका मन बहुत ही अच्छा हो, बिल्कुल शांत हो और उस टाइम आपका मन लग रहा हो पढ़ाई में, तब आप उस चीज़ को पढ़ें। यानी टफ सब्जेक्ट को पढ़ने का तरीका यही है कि टफ सब्जेक्ट को आप तभी पढ़ें जब आपका मन बहुत अच्छा हो, बहुत अच्छे से आप पढ़ाई में रुचि ले रहे हो, तब आप टफ सब्जेक्टों को उठाकर पढ़ें तो आपको टफ सब्जेक्ट भी टफ नहीं लगेंगे, ऑटोमेटिकली आपको वो सारी चीज़ें याद होने लगेगी। तो टफ सब्जेक्ट को ज़्यादा टफ बनाने की ज़रूरत नहीं, आपके माइंड ने वो टफ बना रखा है। ऐसा नहीं है कि सारे सब्जेक्ट टफ है, अगर उसको पढ़ा जाए, तरीके से उसको याद करा जाए, थोड़ा सा समझा जाए। अगर मान के चलो कोई टॉपिक आपको समझ में नहीं आता है तो अपने सीनियर से, अपने टीचरों से थोड़ा सा डिस्कस करना कोई बड़ी बात नहीं है, आप आराम से डिस्कस उनको करो, आपको बहुत सारे डाउट जो है वो क्लियर हो जाएंगे। और जिस दिन आपके माइंड से डाउट क्लियर हो गए, किसी ने आपको समझा दिया कि हाँ भाई ये टॉपिक ऐसे आएगा, ये क्वेश्चन का आंसर ऐसे आएगा, इसका फॉर्मूला ये लगेगा, तो ऑटोमेटिकली आपको मज़ा आने लगेगा। और जिस दिन आपको पढ़ाई में मज़ा आने लग गया उस दिन आपके लिए पढ़ाई बोझ नहीं बनेगा, क्योंकि पढ़ाई बहुत सारे बच्चों के लिए आज बोझ बनती जा रही है और बोझ बोझ इस कदर बन चुकी है कि बच्चे पढ़ाई का नाम सुनते हुए उनको बुखार तक आने लग जाती है कि कौन पढ़े, कौन पढ़ाई करे, कौन क्या करे।
तो सबसे बड़ी चीज़ है कि आपको कहीं ना कहीं पढ़ाई को एंजॉय करना पड़ेगा, चीज़ों को एंजॉय करना पड़ेगा, उनसे कुछ सीखना पड़ेगा। आप पढ़ाई को जितना ज़्यादा बोझ समझोगे, जितना ज़्यादा उनको हेडेक समझोगे, उतना ज़्यादा पढ़ाई आपसे कोसों दूर चली जाएगी। इसलिए हर बच्चे से मेरा यही कहना है कि अपने आप को थोड़ा सा मोटिवेट रखें, अर्ली morning उठें, प्रॉपर डाइट रखें और कहीं ना कहीं जो आपकी जो संग है उसको सुधारें। और बहुत सारे ऐसे बच्चे भी आज मिलते हैं जो कहते हैं अरे सर हम याद तो बहुत करते हैं, याद भी रहता है, लेकिन एग्ज़ाम में जाते ही सारा कुछ भूल जाते हैं। एग्ज़ाम में जैसे ही क्वेश्चन पेपर सामने आता है तो कहीं ना कहीं कपकपी सी महसूस होने लगती है और हम डर के मारे सारी चीज़ें भूल जाते हैं। और जब एग्ज़ाम हॉल से बाहर निकलते हैं तो वही चीज़ें सारी मुझे याद आने लगती है ऑटोमेटिकली। मैं या ये कह देता हूँ यार इसका आंसर तो मुझे आता था और इसका आंसर मुझे तो अच्छे तरह से याद था, मैं अच्छे तरह से उसको रट के गया था। तो आप सोचो कि सिर्फ आपके एक छोटे से डर ने आपका पेपर खराब कर दिया, एक छोटे से फोबिया ने आपका पूरा पेपर बगाड़ दिया, पूरे साल भर की जो मेहनत है उसको बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया। एक छोटे से डर ने, एक पाँच मिनट के डर ने। तो वह डर बड़ा है या आपकी मेहनत बड़ी है? जो साल भर जो आपने मेहनत की थी, दिन रात लग के आपने तैयारी की थी, ओनली पाँच मिनट के डर ने उस पूरी तैयारी को ख़त्म कर दिया। तो बहुत सारे बच्चों का आज मैक्सिमम बच्चों का यही क्वेश्चन है, मैक्सिमम बच्चे ये सोचते हैं कि सर हम पढ़ते बहुत हैं, याद बहुत करते हैं, चीज़ें याद रहती है सब चीज़ें, लेकिन एग्ज़ाम हॉल में जाते पता नहीं क्या होता है कि ऑटोमेटिकली हम भूल जाते हैं। तो कहीं ना कहीं आपको उस डर को निकालना पड़ेगा। और डर कैसे निकाल सकते हो? डर निकालने का सबसे बढ़िया तरीका है कि अपने आप को पहले से ही एग्ज़ाम के लायक बनाओ। एग्ज़ाम का लायक का मतलब क्या है? क्वेश्चन प्रैक्टिस बढ़ाओ। जैसा पेपर पैटर्न है, जैसा एग्ज़ाम का पैटर्न है, जैसा पेपर आता है वहां पर, वह पेपर अपने से तैयार करो। जिस चीज से आपको डर लगता है उसी चीज को बार-बार करो। आप देखना, अगर आपको पानी से डर लगता है तो पानी में बार-बार में जाओ, उतरो उसमें। अगर आपको तैरने से डर लगता है तो बार-बार में तैरने की कोशिश करो। अगर आपको ऊंचाई से डर लगता है तो बार-बार में हिल स्टेशन पे जाने की कोशिश करो। जब आपका उस चीज़ के प्रति आप जब बार-बार में प्रयास करोगे तो एक दिन आपके अंदर से वो डर निकल जाएगा।
आप सोचते हो डर बहुत सारे टाइप्स के हैं, डर का बहुत सारे प्रकार है। ऐसा नहीं है कि बच्चों को ही डर लगता है, बड़ों को भी डर लगता है। किसी को पानी से डर लगता है, किसी को आग से डर लगता है, किसी को किसी कुएं में डर लगता है, या किसी को जैसे एरोप्लेन में बैठ जाता है तो वहाँ पर उसको डर लगता है, या बहुत सारे टाइप्स के डर है। तो डर को आपको निकालना पड़ेगा। कहते हैं ना, डर के आगे जीत है। तो जहाँ तक डरोगे वहाँ तक जीत नहीं पाओगे, और जिस दिन आपने डर को खत्म कर दिया उस दिन जीत जाओगे। तो जीतने का सबसे मूल मंत्र यही है कि डर के आगे जीत है, तो कहीं ना कहीं मुझे डरना नहीं है, तो मुझे आगे बढ़ना है, ना कि मुझे पीछे आना है। डर कर मुझे भीड़ में नहीं बस चलना। अगर जिस दिन आपको भीड़ का सहारा मिलेगा, मैं चाहूँ कि मैं भेड़ चाल चलूँ, मैं जैसा दूसरी चल रहे हैं वैसा ही मैं चलूँ, तो आप कभी भी सक्सेस प्राप्त नहीं कर सकते, कभी भी आगे नहीं बढ़ सकते। आपको आगे बढ़ना है तो भीड़ से अलग होना पड़ेगा, अपना मुकाम खुद बनना पड़ेगा। कहते हैं ना, कोई चलता पद चिन्हों पर, कोई पद चिन्ह बनाता है, है सूरमा वही जग में जो अपनी राह बनाता है। तो पद चिन्हों पर चलना और पद चिन्ह बनाना दोनों ही अलग-अलग बातें हैं। पद चिन्हों पर वह चलता है जो खुद से स्वयं कुछ नहीं कर सकता, वह दूसरों के पीछे पीछे हमेशा चलता रहता है। वह सोचता है कि जो मेरे से पहले जो करके गए वही राइट है, मैं बस उनके पीछे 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 चलता रहूंगा, ऐसा होगा। लेकिन जो पद चिन्ह बनाना जानता है वह बहुत ही आगे जाता है, वह जग में बहुत ही आगे बढ़कर रहता है। इसलिए अपने पद चिन्ह बनाना सीखो। दुनिया आपको आपके नाम से याद करे, आपको आपकी काबिलियत के नाम से याद करे, आपको आपके नेचर के नाम से याद करे, आपकी सक्सेस के नाम से याद करे। यानी लोग सिर्फ आपको आपके नाम से ही जाने, तब आपकी सक्सेस है। आपकी गवर्नमेंट जॉब लग भी गई लेकिन लोग आपको नहीं जानते, तो फिर काहे के सक्सेस है वो? सक्सेस का मतलब क्या है? मतलब चार किताबें पढ़ के एक एग्ज़ाम पास करके सक्सेस नहीं प्राप्त होती। सक्सेस का मतलब ये है कि आपने स्वयं को निखारने के लिए, स्वयं को आगे बढ़ाने के लिए, स्वयं को दुनिया से अलग हटकर कुछ करने के लिए क्या किया, कितनी फॉलोइंग से आपकी, वो आपकी सक्सेस है। कितने लोग आपको चाहते हैं, कितने लोग आपको याद कर रहे हैं, कितने लोग आपको दुआएं दे रहे हैं, वो आपकी सक्सेस है। सक्सेस उसे कहते हैं।
ना कि कोई एग्जाम पास करना सक्सेस है। सक्सेस का बहुत सारे मायने हैं, इसलिए अपने आप पर वर्क करना स्टार्ट करो। जिस दिन आपने अपने आप पे वर्क स्टार्ट कर दिया, ऑटोमेटिकली आपको सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि आपका टैलेंट जो है वह जब निखर कर बाहर आएगा, जब आप दूसरों को कुछ बोलने के लायक बन जाओगे, दूसरों को समझाने के लायक बन जाओगे, तो ऑटोमेटिकली आप किसी भी फील्ड में पीछे नहीं रहोगे। इसलिए हर एक इंसान से मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप जो भी कुछ करो स्वयं के लिए करो और लग जाओ जो आप अचीव करना चाहते हो। Thank you.